चेली खबरों की शिरुवात बड़ी खबर की साथ, सबसे पहली बड़ी खबर भीवानी से, सरकार पर भुपिंद्र हुड़ा का हमला, हर्यान सरकार को एक बार फिर से हुड़ा ने नौन परफॉर्मिंग सरकार कहा है। तो भुपिंद्र हुड़ा एक बार फिर से सरकार पर हमलावर नजर आए, सियम चुंकि जनसंबाद कारिक्रिम करने आप जानते हैं, सरसावी कल से उनका कारिक्रिम शिरू होने वाला है, अगले चरण पर सियम होंगे, तो हुड़ाई कहते हैं कि स्वेम संबाद करने सियम और लालूर, नौ साल के बाद क्या जनसंबाद के अभियाद आई है, हरियाना सरकार नौन परफॉर्मिंस सरकार के, सरकार से हर एक बर्ग परिक्षान के, तो बड़ी खबर आपको उचार है, वुपिंद्र हुड़ा का हरियाना सरकार पर बार सियम पर भी जमकर बरसे नौ साल से सरकार में कुछ नहीं किया, तो देखिए हरियाना इंदिनों चुनावी मोड पर है, सियम एक तरफ जनसंबाद कर रहे हैं, तो कॉंग्रेस भी विपक्षाप्ति समक्ष्ट के कारिक्यम लेकर जनता की बीच जा रही है, चुनावी वादों का दौर अब्त जो पर्देश 2014 में परतिवेक्ति आए, परतिवेक्ति नवेश में नमबर एक था, आज किसी में नमबर एक है, आज बेरोगादी में, अपराद में, और आप देख रहे हैं, हारी साब से विकास में पुछड़ गया, जो नमबर एक पिसा, वो अपना पायदान नीचे आग सारे सारे जाजितिक दलों को सारे संगठनों को दल का तरादिती से उपरोट कर उनका समस्तन करना चींग न्याए दिर्वाने की बाद है, आज में को निकरें, किसान तो गेड़ जार रुपे कुंटन कम बेश चुपा है, पुरिशानी ना MSB निंटी है और ना अब जो है, समय पे उठान होता है, किसान परिशाना हर वर्ग इस सरकार से विमोख हो चुका है, जन सवाद नहीं है, स्वेम सवाद है हो, नो साल के बाद जन सवाद है क्या मतलत है? मुझे आवाद मिले हैं, क्या मिले हैं, बिल्कुल, बिल्कुल, देखे, हुड़ा साब ने कहा कि स्वेम नौ साल बाद जन संवाद नहीं, बलकि स्वेम संवाद कर रही है। मैं कारेकाल में हर्याना प्रतिविक्ति मिलेश और प्रतिविक्ति आये में नंबर वजी था। मानिय मुख्य मंत्रीजी के इंदर हर्याना प्रदेश की GSDP चार गुना बढ़ गया है मानिय मुख्य मंत्रीजी के इस कारेकाल के अंदर अब तब हर्याना प्रदेश में कर्ज चार गुना बढ़ गए आंगे बार बार कर्ज को लेकर हालंकि आप लोग की डेफिनिशन अलग है वुपिंद्र हुडा से बजरंग दास जी क्यों लग रहे हुडा साब को की स्वेम संबाद के और फिर जनता की बेच जाना जनता से संबाद करना अगर स्वेम संबाद तो विपक्ष आपके समख्ष जैसे कारिक्रिम आप लोग कर रहे हैं हाथ से हाथ जूर अभियान आप लोग कर रहे हैं उसके क्या माइने जोसी जी तकार जो है मुक्य मंत्री जनता की समश्या को हल करना मगर मुक्य मंत्री जनता की समश्या हल करने के वजाए जनता की समश तुल्शा बढाने में लगातार लगे हूए है कैसे में साती कहते हैं मतारवात्व को आज इनके राज में देख लो तुन्हूं और सपंसे अपर और किसान सपर्कों पर अज़नवारी महलाउं सपर अगर यह जंता की समस्भान करते हैं तो यह दो चिटाव परगमन अऑ इतनर कुछ बात करते हैं और मेरी शचानू नहीं है जनता भी हमाना लेहें जितार कुछ इसे पहले है लिए टार भुष जादा आए में जो भी माद आप आपी आपकी मान ले साल सुआज़ा है, आपकी बात मन लेंगे, आपकी बी करता हूं, मैं ये क्या रहतु हुं बाद अर्फाली साल करदा इसमार अजार करोड और नो साल कर लिए करदा था हाल बना इंकम चाहदा है, तो आप जाचा चो ले रहे हो, करदा ले कर तो लेकर मलाई खा रहे हो अरई आप को इतर पुए कार दिझता है, अरष ब्लhelm में पना तीचर में सकारी स्कूल बंड हो रहे हैं, इनके, आफ लोगों पूह लग रहा है कि हर एक वर्क की बुकल परिशान हैसरकार से। कि अब क्या याद आगी है अब क्या याद आगी जनता की निखिए सबसे पहली बात हो यह है कि मुख्यमंत्री मुनोहर राजी का जो पिछले कारेकाल में जो काम किये थे उसको लेकर हम 2019 में जनता के बीट में चले गए जनता ने हमारे कामों के फरामा के थी इसलिए हमें साथे तीन साल का कारेकाल है जिसको लेके मान्य मुख्यमंत्री जनता के बीचने के जनता के समधान कर रहे हैं सत्ता तो जनतारी नहीं सोपी थी सिंगल आर्डिस पारटी आप लोग थे लेकिन मैंडिट सरकार बनाने का नहीं था खेर वो अलग बाग क्या आपके बनाया हमें 2014 के मुकाबले साड़े 3% जादा मत लिया तो मसला जनता ने हमारे कामों को सराना की तभी हमें जादा मत मिल घ्राटिश के मानी मुकामा अगरे के जनता लुकां बंद कर दीए अब तकलीव कहा पे है वो समधना पड़े जिन लोगों के सकता के र coal कर देखेर ने हैं कि युवा नोकरी पाने के लिए दरदर बढ़कते थे जहां पे आम चन को सरकारी सुईदाएं मिलती नहीं थी जो सप्ता के नजदीक लोग थे वो सप्ता के मज़े लूट रहे थे तिस मुख्या मंत्री ने इस तरह की विवस्था बना दी जो पहले की विवस्था है थी भा परविनकरे जी आपके पास बहुत सारी अपलब्धिया हैं हें मताने को विवस्था जी की पास उड़ा साब की बहुत सारी खामयां और बहुत सारे आरूपी electrum पर बहुत शुक्रे आप लोगों नहीं वक्तिया हमने चर्चा की मुपिंद्र हुडा की बयान को लेकर नौन परफॉर्मिंग सरकार खे और जन समबाद नहीं सेम स्वेम समबाद कर रहे हैं सरकार के अब 9 साल के बाद